हलो दिये इस्टुटेंट वेलकम है आपका हमारे यूटूब चैनल बी के टी कमिश्टी में आज हम 10 क्लास के चैप्टर एसी बेस और साल्ट के लास्ट पार्ट पर डिसकस करेंगे और आज का हमारा टॉपिक है एक नया कंपाउंड जिसका नाम है पी ओ पी मींस प्लास्टर आप पेरिस प्लास्टर आप पेरिस और हम बात करेंगे जिप्सम की जिप्सम की ठीक है देख बेटा एक कंपाउंड होता है कैल्सियम सल्फेट और डाई हाइडरेट टू यज्टू दिस इस तब फार्मूला आप जिप्सम अगर मैं इसको 371 कैल्बिन पर हीट कर दूँ तो यह बनाएगा इसको बोलते हाप और इसका नाम होगा कैल्सियम सल्फेट और 1 by 2 को बोलते हैं हेमी हेमी माने आधा हाइडरेट हाइडरेट मीन्स इस वाटर इस दब फार्मूला आप प्लास्टर आ पेरिस से क्या बनाते हैं स्वरी हम जिप्सम से क्या बनाएंगे प्लास्टर आ पेरिस और सुनो अगर अगर मैं टमप्रेचर चेंज कर दूँ तो हम P.O.P. से फिर क्या बना सकते हैं जिपसम जिपसम से P.O.P. और P.O.P. से क्या बोलो जिपसम अच्छा आई जानते हैं कि जिपसम और P.O.P. है क्या देख बेटा जी अब जिपसम वो सबिस्टन्स होता है जो सीमेंट में मिलता ह है सीमेंट में मिलकर उसको मजबूती देता है दरसल दो इटे रखो और सीमेंट लगाओ जुड़ जाएगा वो कमाल किसका होता है जिपसम का जिपसम की ही कंटेंट सीमेंट को मजबूत बनाती है तो सीमेंट इंडेस्टी में हाई क्वालिटी में हम किसका यूज करते हैं जिबसम का अच्छ पी ओपी क्या है पी ओपी एक बड़ी आइडियल चीज है इसके कई यूज है पहला बेनिफिट अगर चोट लगे और हमारी कोई बोन करेख हो जाए तो आप देखे डाटर प्लास्टर चाहते हैं मजबूत मजबूत वाइट कलर का दरसल वो प्लास्टर प्लास्टर आप पेरिस होता है पॉइंट नमबर टू कुछ सफेद कलर की मूर्तियां मनती हैं जिनके उपर अलग अलग पेंट करते हैं वो भी प्लास्टर आप पेरिस का बनता है कुछ लोग अपने घरों पर उपर सजावट के लिए कुछ सीमेंट टाइप का यूज करत हैं वो भी हमारे पास क्या होता है प्लास्टर आप पेरिस होता है तो हम जिप्सम से प्लास्टर आप पेरिस और प्लास्टर आप पेरिस से क्या बना सकते हैं जिप्सम ठीक है पॉइंट नमबर टू हमारा एक और कंपाउंड है जिसको बोलते हैं ब्लीचिंग पाउडर, फार्मूला होता है C-A-O-C-L-2, this is the फार्मूला आप, ब्लीचिंग पाउडर, C-A-O-C-L-2, यह ब्लीचिंग पाउडर का क्या है बोलो, फार्मूला, कैसे बनेगा, अगर मैं स्लैड लाइम ले लूँ, इसके बारे मैं बता चुका हूँ आपको, C-A-O-H का होल C-A-O-C-L-2, एक ठीक है, एक तो बन गया C-A-O-C-L-2, साथ में बनेगा वाटर मालिक्यूल, मतलब क्या बोलो, H-2-O, आइए चेक करें और क्या बनता है, यहाँ पर दो बार हाइडोजन, दो बार आक्सीजन, C-A-O-O-H-H, और C-L-C-L कितनी बार बोलो, दो बार, तो एक तो बन गया C-A-O-C-L-2, और एक बन गया क्या बोलो, H-2-O, तो I hope C-A-O-C-L-2 के बाद क्योल क्या बचा बोलो, H-2-O, इस तरीके से आप रियक्शन को ब्रीप करके, यह चेक कर सकते हैं, कि हमारा बनने वाला प्राड़क्ट वही है, कि यह इसमें कुछ और बन रा, कैसे चेक करेंगे, आप open कर लो, आप इसको open कर लिया करो, यह लिखो, चार बार ओ लिख दो, lower classes में हमारा यह aim होना चाहिए, कि अगर आपको उधर चेक करना, तो open करके, आप separately लिख लो, और फिर देखो, जितने माली कुन इधर है, उतने उधर भी है, इसका मतलब आपका reaction क्या है, बोलो, balance, अच्छा, bleaching powder के अगर बेटा मैं यूज पराऊं, तो इसका सबसे बड़ा यूज होता है, water को clean करने में, बड़ी-बड़ी पानी की टंकी जो गंदी हो जाती है, उसमें bleaching powder डालने पर, वो गंदगी को काट के नीचे बैठा देता है, या धीरे-धीरे impurity bacteria को वो kill कर देता है, तो main bleaching powder का work होता है, bacteria को water से clean करने के लिए, bleaching powder की छोटी-छोटी गोलिया आती है, अगर आप इसको गंदे पानी में डाल दो, तो आप आदे घंटे बाद देखोगे, कि नीचे सारी dust जो है, वो black color से deposit हो जाए, या उपर आपको पानी pure दिखेगा, मतलब bleaching powder is helpful for purification of water, तो ये दोनों हमारे सामने एक बड़े अच्छे compound थे, अच्छा, अब एक नई बात बताने वाला हूँ, हमारे book के last में एक activity दी गई है, last में एक activity दी गई है, और उस activity में क्या बताया गया है, आईए जानते हैं, उसमें थोड़ा water के crystallization के बारे में बत परिमेंट में क्या किये हैं, एक हमारे पास, एक हमारे पास burner है, इस तरीके से, burner का मतलब, आप में पहले वीडियो को देखिएगा, मैंने बताया है उसमें, burner का मतलब जिस से हम किसी को heat करते हैं, और ये हमारे पास एक test tube है, ऐसी, इस तरीके से, और इसको मैंने holder से लगका है यहां परो ठीक है और के अंदर हमने क्या डिपॉजिट किया है यहां हमने भर दिया है कौपर सलफीट सी यू एसो फोर वो भी ड्राइड ड्राइड सूखा हुआ और जब मैंने इसको हीट किया तो इसका कलर आया हुआइट कैसा आया हुआइट दरसल आपको क्रिशलाइन फार्म में होता है जब उसमें वाटर के कुछ क्रिश्टल मौजूद हो जैसे पानी हमको मीठा तब लगेगा जब उसमें चीनी के कुछ क्रिश्टल मौजूद हो नमक हमको नमकीन तब लगेगा जब उसमें साल्ट के कुछ क्रिश्टल क्या हो बोलो मौजू ऐसे बेटा देखो जब ये ड्राई था तो वाइट कलर था अब मैंने क्या किया यहां से कुछ बून पानी इसमें डाल दिया और इसको हमने मौइस्ट कर दिया कापर सलफेट भीग गया फिर जब हम हीट करेंगे तो इसका कलर कैसा दिखेगा ब्लू दिखेगा मतलब कापर स सलफेट इन्टू फाइब यह तो इन्टू फाइब यह तो का मतलब होता है कि पानी के कितने किस्टल है पांच और इसका कलर कैसा होगा ब्लू होगा और अगर मैं इसको हीट कर दूँ तो सारा वाटर वेपर बनकर कहां उड़ जाएगा उपर केबल क्या बचेगा ड्राई कापर सलफेट सूखा कापर सलफेट जिसका कलर कैसा होगा बोलो वाइट तो हम यह बताना चाहते हैं कि किसी के साथ वाटर के क्रिश्टल आने से वो अपने कलर को चेंज कर देता है क्रिश्टलाइन वाटर चेंज कलर बिधी या सिंपली भी वो अपने कलर को क्या करता है चेंज करता है तो ये हमारा आज खतम हुआ चैप्टर नमबर टू एसी बेस और साल आई होप आपको सारी बाते अच्छी सी समझ में आएंगी मेरी बात को सुनकर आपके कॉपी पर उसकी नोट भी बनाये करिए अब कल हम इस चैप्टर टू के कूश्चन आंसर पर डिसकस कर अगर आपको वीडियो अच्छे लगते हो तो प्लीज लाइक करो सस्क्राइब करो सेर करो थैंक्यू फार वाचिंग